सब्सक्राइब करें हमारे चानल सनराइज एड़्िकेशन हब को और इस बेल आइकन को फ्रेस करें ताकि आप पासकें हमारे नए वीडियो की अब्रेट सबसे पहले नमस्कार दोस्तो पिछले वाले वेडियो में हमने चर्चा की थी समन्ने विज्यान के टोपिक के बार में अपना टोपिक था रहा बोतीक परिवर्तन और रासाइनिक परिवर्तन तो बोतिक परिवर्तन के अंदर हमने क्या देन किया था कि बोतिक गुं में परिवर्तन हो जाता है और रासाइनिक परिवर्तन में हमने पढ़ा था कि रासाइनिक परिवर्तन है वो एक स्थाई परिवर्तन है मतलब इसमें एक ने पदार्त का निर्वान होता है यदि हम रासाइनिक प्रिवर्तन को प्रतिकों के माध्यम से व्यक्त करें तो वो बन जाता है रासाइनिक समीकर्ण अब रासाइनिक समीकर्ण वो कितने परकार की होती है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे तो रासाइनिक समीकर्ण के यह सामानेत है या मुख्यत है या अपने पड़ें अपने अग्जाम के point of view से तो उसके सामने दो प्रकाराते हैं अपने सामने वो है अपचैन और ओक्सीकर्ण देखते हैं ओक्सीकर्ण और अपचैन में क्या होता है ओक्सीकर्ण के अंदर ओक्स का स्योग होता है तो वो जो अभिकरिया होती है वो होती है ओक्सिकर्ण इसमें समीकर्ण में देखें तो S plus O2 is equal to बन रहा है SO2 मतलब इसमें सलफर के साथ O2 यानि ओक्सिजन का स्योग हो रहा है इसलिए ये जो समीकर्ण है वो है O2 का स्योग होता है और क्या होता है कि O2 में देखें तो ये एक रिन विदूती तत्वय है यदि किसी तत्वय के साथ रिन विदूती तत्वय का स्योग होता है तो वो जो समीकर्ण होती है वो होती है O2 का स्योग हो रहा है तो ये जो समीकर्ण है इसमें बन रहा है MgCl2 मतलब यह वाखी CL2 है वो है एक रिन विदोती ततव है इस पर रिनावेस होता है इसका सियोग हो रहा है mg यान मैगनीशियम के साथ इसी काण यह जो स्मीकर्ण है वो है ओक्सिकर्ण या फिर क्या हो ओक्सिजन का जुड़ना हो या फिर रिन्विधती तत्वा का जुड़ना हो हम देखे तो ओक्षिदन पर उतायर नविश यदि हम इसके विपρίत बात करें, मतलब धनायन की तो जब इसमें H2 का निसुकाशन हो H2 का निसुकाशन हो, तो वो समीकन होती है, ओक्षिकन, देखें तो समीकर्ण है अपनी H2S प्लस Cl2 बन रहा है 2HCl प्लस S इसका मतलब यह वा कि H2 का निसकाशन H2 के साथ है सलफर इदर वारी साइट में देखें तो सलफर है अकेला इसका मतलब यह वा कि इसके साथ जो H2 जूड़ा हुआ था उसका निसकाशन हो गया इसी कारण सलफर का क्या हुआ है इसमें ओक्सिकर्ण हुआ है देखें तो H2 है इस पे चार्ज होता है प्लस या फिर क्या हो कि धन विदूती तत्वा का निसकाशन हो धन विदूती तत्वा का निसकाशन होगा तो वो समीकन होगी ओक्सिकल अब देखते हैं इसका उधार्ण समीकन है अपने पास 2Ki plus H2 auto is equal to 2Kos plus I2 पटना है अपने को दन्विदूती तत्वा का निसकाशन इसमें देखें दन्विदूती तत्वा है Potassium मतलब K और K के साथ जुड़ा हुआ है I यानि iodine यह है Potassium Iodide इसमें देखें तो इदर है अपना I2 यानि iodine और iodine के साथ जुड़ा हुआ था Potassium लेकि इदर वारी साइट में देखें तो K है गाईब इसका मतलब यह हुआ कि इसमें दन्विदूती तत्वा का निसकास्ण हो गया इसकार्ण यह जो Semicron है यह कौन सी है Oxycon क्योंकि इसमें दन्विदूती तत्वा का निसकास्ण हुआ है अब देखते हैं अपचेन में क्या होता है Oxycon और अपचेन है वो एक दूसरे के वीप्रित अभिकरिया होती है इसमें देखें तो अपने पास था H2 का निसकासन लेकिन इसमें तो इसका विपरित है मतलब H2 का योग यदि किसी तत्वे के साथ आइड्रोजन का सयोग होता है तो वो जो स्मीकरन होती है वो होती है अपचेन इसमें देखें C2H4 पलस है H2 वो इसका मिलकर अपने पास बन रहा है C2H4 तो इसमें देखें तो यहां था आइड्रोजन आइड्रोजन की संख्या थी 4 और इसमें देखें तो यहां है आइड्रोजन, आइड्रोजन की संख्या है 6 कारबन तो अपना एज़िटीज है तो इसमें क्या हुआ कि पहले आइड्रोजन की संख्याती चार उसमें दो आइड्रोजन उड़ गए तो अपने है अपने पास आइड्रोजन से है मतलब ये हुआ कि इसमें C2 के साथ हाइडरोजन का सेयोग वा है और यदि किसी समीकन में हाइडरोजन का सेयोग होता है तो वह अभिकरिया होती है upchain देखें तो आइडरोजन पे अपने पास charge होता है धन मतलब प्लस charge होता है और आगे है धनविदोती तत्वा का स्योग होता है तो वो समीकन होती है वो होती है अपचेन की देखें UCL2 प्लस CU इसकल तो बनना है CU2, CL2 पढ़ना क्या है अपने को कि धनविदोती तत्वा का स्योग देखते हैं इसमें दन्वी दोती तत्वय का सियों किस परकार से हुआ है इधर देखें CU ये भी दनाईन है CL2 है ये है रिनाई यहाँ देखें तो ये CU है कोई चार्ज नहीं है इस पर आगे देखें तो ये है CU2 CL2 CL2 तो पहले भी था CU मतलब कोपर भी पहले था लेकिन पहले पनिबास कोपर की संग्यादी एक यहाँ है कोपर दो इसका मतलब ये हुआ कि CU का इसमें सेयोंग हुआ है और CU होता है वो एक धन्वी दोती तत्वा होता है इसका मतलब ये हुआ कि समीकर्ण के अंदार देन विद्धुती तत्वा का सेयोग हुआ है इसी कान्ड यह जो उदाण है वो किसका है? अबचेन का है ओक्सिकन के नाम ने पढ़ा था कि O2 का सेयोग हो तो वो होती है ओक्सिकन अभी किरिया इसमें इसका विपरित है यदि O2 का निसकासन होता है तो वो समीकरन होती है अपचेन की देखें इसका उदान तो है CuO plus S2 बन रहा है Cu plus S2O पढ़ना अपने को है भी ओटू का इसमें निस्काजन किस परकार से हुआ है इसमें देखें CuO कोपर के साथ जुड़ा हुआ है ओक्सिजन इधर देखें तो कोपर colo है कि इसका मतलब यह हुआ कि यहां से O2 यानि oxygen का निस्काजन हुआ है इसकार यह जो उदान है वो किसका है अपचेन का है देखें तो oxygen है इसमें चार्ज होता है माइनस मतलब यह होता है रिनविदूती तथ्वे तो यदि किसी स्मीकन में रिण विदूती तत्वय का निस्कासन होता है तो वो स्मीकन होती है अपचेन के उतान है अपने पास SNCL4 प्लैस HG2Cl2 नराहा है 2HGCl2 प्लैस SNCL2 तो देखते हैं इसमें रिण विदूती तत्वय का निस्कासन किस परकार से हुआ है यहाँ देखें तो है अपने पास SNCL 4, मतलब कलोरिन की संख्या है 4, यहाँ देखें तो है SNCL 2, मतलब कलोरिन है अपने पास 2 ही, इसका मतलब यह वा कि यहाँ संख्या थी 4, और 4 से यहाँ हो गई 2, इसका मतलब कलोरिन 2, कलोरिन प्रमानों की संख्या है, वो कम हो गई, और कल और इन पे हमें पता है कि चार्ज होता है रिन मतलब माइनेस तो इसमें क्या हुआ है? रिन विद्धी तत्व का निसकासन हुआ है इसलिए ये जो अपना उदारन है वो किसका है? अपचैन का है विट कर लेते हैं ओक्षिकन और अपचैन को कि ओक्षिजन में हमने क्या देखा था कि ओक्षिजन का स्योग होता है और अप्षिजन के अंदर ओक्षिजन का निस्कासन होता है तो लात्मक अध्यन के रूप में हम देखें तो इसमें ओक्षिजन का स्योग है और इसमें ओक्षिजन का निस्कासन है मतलब यह है कि यदि पर देखें तो उस पे रिण विदूत तत्वा है मतलब ऑक्सिजन पे चार्ज माइनस होता है यदि रिण विदूती तत्वा का सेयोग होता है तो वो अपने उदारन होता है ओक्सिजन का लेकिन यदि क्या हो ओक्सिजन ओक्सिजन के समान को इरिण विदूती तत्वा का निसकासन हो तो वो अपना उदारन होता है अपचेयन का यदि हम देखें तो इसमें H2 का निसकासन है ओक्सिकर्ण के अंदर क्या होता है H2 का निसकासन होता है और अपचेयन में हम देखें तो H2 का क्या होता है स्योग होता है उसी परकार हम देखें कि H2 है इस पर चार्ज होता है धन मतलब प्लस चार्ज होता है यदि धन विदूती तत्वा का निसकासन है तो वो उदालन है ओक्सीकर्ण का यदि किसी समीकर्ण के अंदर हम देखें कि धन विदूती तत्वा का निसकासन हो रहा है तो वो समीकर्ण होती है ओक्सीकर्ण की इसका विपरिद है अपचेन तो अपचेन में क्या होगा धन विदोती तत्वा का सयोग होगा यदि किसी समीकन के अंदर धन विदोती तत्वा का सयोग हो रहा है तो वो समीकन होती है अपचेन की हमने पड़ा है ओक्सिकलन और अपचेन किसके अधार पे O2 मतलब oxygen और H2 यानि hydrogen के अधार पे हम देखें तो oxygen है उस पे होता है माइनस चार्ज मतलब रिनविधोती तत्वय और धनविधोती तत्वय के अधार पे हमने oxygen और अपचेन पड़ा है लेकिन यदि किसी समीकन में hydrogen और oxygen ये दोनों ही नए हो तो हम उसमें किस परकार से difference करेंगे बेश में oxygen हुआ है या अपचेन हुआ है तो नई वीडियो के साथ मिलेंगे जिसमें अपना क्या होगा electronic अधाना यनि यदि किसी समीकन के अंदर oxygen या hydrogen नए हो तो हम उसमें कैसे difference करेंगे कि ये जो समीकन है वो oxygen की है या अपचेन की है तब तक के लिए जुड़े रही है आप हमारे चैनल के साथ यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो like और share करेंगे